अभी मैं आपको ये बहुत ही सुन्दर फ्लावर डिजाइन बुन करके बताऊंगे और इसे बनाने के लिए आपको फंदे रखने होंगे 18 प्लस 3 के मल्टिपल में और ये डिजाइन टोटल 16 रो का है यानि 16 रो में बुन करके कम्प्लीट हो जाता है लेकिन ध्यान सिर्फ हमें सीधे साइड में ही देना होगा और उल्टे साइड में जो फंदे जैसे दिखाई दे वैसे ही हम बुनेंगे और आप इस डिजाइन से बच्चों के स्वेटर, ब्लैंकेट, स्कार्डिगन या बॉडर बुन सकते हैं और आप देख सकते हैं ये इसका right side है और ये इसका wrong side है तो आप both side use कर सकते हैं क्योंकि ये दोनों ही तरब से दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है और कोई भी reversible project आप इस design से बुन सकते हैं जैसे कि sawl, scarf या blanket तो अब हम इस design को बुनना शुरू करते हैं और यहां मेरे पास total 21 फंदे हैं तो हम row 1 सीधे side से बुनना शुरू करते हैं row 1 में सुरवात के दो फंदे को हम उल्टे बुनेंगे एक और दो और एक बात हम आपको यहां बता दे कि row 1 बहुत ही important row है क्योंकि आगे हमें row 5 में same row 1 को ही repeat करना होगा तो इसे हम ध्यान से देखेंगे और यहां दो फंदे उल्टे बुल लेने के बाद अब हम next फंदे से repeat start करेंगे और दो फंदे और हम उल्टे बुनेंगे एक और दो उसके बाद उन पीछे के तरफ और अब हम चार फंदे घटाएंगे लेकिन घटाने का तरिका इस तरह से होगा हम दो फंदे पर बिना लेके आएंगे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और इस तरह से हम चार बार और रिपीट करेंगे उन आगे के तरफ एक फंदा सीधा एक वार हम रिपीट कर चुके हैं ये दो तीन और चार उसके बाद अब हम उन आगे के तरफ लेके आएंगे और अब हम चार फंदे एक साथ आगे के तरफ से सीधा बुनते वे घटा लेंगे यहां बिल्कुल इदम सिंपली हमें घटाना है चार फंदे को एक साथ उसके बाद उन आगे के तरफ और अब हम तीन फंदे फिर उल्टे बुनेंगे एक, दो, और तीन और यहां पे रिपीट खतम हो चुका है अब हम सुरवात के दो फंदे को छोर करके यहां से यहां तक ही row 1 के end तक रिपीट करेंगे लास्ट के एक फंदे बचने तक और लास्ट बचे वे इस एक फंदे को हम उल्टे ही बुनेंगे और row 1 कम्पलीट हो चुका है और अब हम wrong side row 2 में आ चुके हैं row 2, 4, 6 और 8 में सेम हम row 2 को ही रिपीट करेंगे या जो फंदे जैसे दिखाए दे वैसे ही हम बुनेंगे तो शुरुवात के पहले फंदे को हम सीधे बुनेंगे और उसके बाद अब हम next फंदे से रिपीट स्टार्ट करेंगे और अब हम 3 फंदे और सीधे बुनेंगे दो और तीन उन आगे के तरफ और अब हम 13 फंदे उल्टे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह तेरह फंदे उल्टे बुनेने के बाद हम उन पीछे के तरफ लेके जाएंगे और अब हम दो फंदे और सीधे बुनेंगे एक, और दो, और यहाँ पर रिपीट खतम हो चुका है इसी तरह से हमें रो सेकेंड में रिपीट करना होगा सुरुवात के पहले फंदे को छोड़ करके हम यहाँ से यहाँ तक रिपीट करेंगे और लास्ट बचे हुए इस दो फंदे को हम सीधे ही बुन लेंगे और रो टू बुन करके कम्पलीट हो चुका है और अब हम राइट साइड रो ठर्ड में आच चुके और आगे हम ए रो सेवन में सेम रो ठर्ड को ही रिपीट करना होगा तो इसे हम ध्यान से देखेंगे सुरुवात के दो फंदे को हम उल्टे बुनेंगे एक और दो और उसके बाद अब हम नेक्स्ट फंदे से रिपीट स्टार्ट करेंगे और दो फंदे और हम उल्टे बुनेंगे उन पीछे के तरफ और अब हम तेरा फंदे बीच के सीधे बुनेंगे एक दो तीन चार पाँच छै साथ आठ नौ दस ग्यारह बारह और तेरा तेरा फंदे सीधे बुनेने के बाद हम उन आगे के तरफ लेके आएंगे और तीन फंदे अब हम उल्टे बुनेंगे दो और तीन और यहाँ पे रिपीट खतम हो चुका है सी तरह से में रो 3 के end तक रिपीट करना होगा शुरुबात के 2 फंदे को छोड़ करके हम यहां से यहां तक रिपीट करेंगे लास्ट के एक फंदे बचने तक और लास्ट बचे हुए इस एक फंदे को हम उल्टे ही बुन लेंगे और row 3 बुन करके complete हो चुका है और row 4 बुन लेने के बाद हम right side row 5 में आ चुके हैं और row 5 में हम same row 1 को repeat करेंगे और उसके बाद next right side row 7 में हम row 3 को repeat करेंगे और wrong side में हम जो फंदे जैसे दिखाये दे वैसे बनाते भी हम row 8 तक बुन करके complete कर लेंगे और row 8 तक बुन लेने के बाद हम right side row 9 में आ चुके हैं और आगे हमें row 13 में same row 9 को ही repeat करना होगा तो शुरवात के दो फंदे को हम सीधे बुनेंगे एक और दो और उसके बाद अब हम next फंदे से फिर repeat स्टार्ट करेंगे उन आगे के तरफ एक फंदा सीधा उन आगे के तरफ एक फंदा सीधा उन आगे के तरफ और अब हम चार फंदे को एक साथ आगे के तरफ से सीधा बुनते वे घटा लेंगे उसके बाद अब हम next पांच फंदे फिर उल्टी बुनेंगे एक दो तीन चार और पाँच उन पीछे के तरफ और अब हम चार फंदे फिर घटाएंगे लेकिन घटाने का तरिका अलग होगा हम दो फंदे को बिना बुने उतारेंगे और next दो फंदे को हम पीछे के तरफ से सीधा बुनते वे घटा लेंगे और इस दो फंदे को हम उपर के तरफ से इस तरह से निकाल देंगे उसके बाद उन आगे के तरफ एक फंदा सीधा और इस तरह से हम दो बार और रिपीट करेंगे उन आगे के तरफ एक फंदा सीधा उन आगे के तरफ और एक फंदा सीधा और यहाँ पे repeat खतम हो चुका है इसी तरह से हमें row 9 के end तक repeat करना होगा शुरुवात के दो फंदे को छोर करके हम यहाँ से यहाँ तक repeat करेंगे last के एक फंदे बचने तक और last बचे वे इस एक फंदे को हम सीधे ही बुन लेंगे और row 9 बुन करके complete हो चुका है और अब हम wrong side row 10 में आ चुके हैं और आगे row 12, 14 और 16 में हम same row 10 को ही repeat करेंगे तो शुरुवात के पहले फंदे को हम उल्टे बुनेंगे और उसके बाद अब हम next फंदे से repeat स्टार्ट करेंगे और अब हम 7 फंदे और उल्टे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, और साथ साथ फंदे उल्टे बुनेने के बाद अब हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, और पांच और अब हम 6 फंदे उल्टे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, और छै और यहाँ पे repeat खतम हो चुका है row 10 में हमें इस तरह से सुरवात के दो फंदे को छोर करके यहाँ से यहाँ तक ही repeat करना होगा last के दो फंदे बचने तक और last बचे वे इस दो फंदे को हम उल्टे ही बुन लेंगे और row 10 बुन करके complete हो चुका है और अब हम right side row 11 में आ चुके और आगे हमें row 15 में same row 11 को ही repeat करना होगा तो इसे हम ध्यान से देखेंगे शुरवात के दो फंदे को हम सीधे बुनेंगे और उसके बाद अब हम next फंदे से repeat start करेंगे और अब हमें 6 फंदे और सीधे बुनना होगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, और छै और अब हम 5 फंदे उल्टे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, और पाँच उसके बाद अब हम 7 फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, और साथ और यहाँ पे repeat खतम हो चुका है इसी तरह से में row 11 के end तक repeat करना होगा शुरुवात के 2 फंदे को छोर करके हम यहाँ से यहाँ तक repeat करेंगे लास्ट के एक फंदे बचने तक और लास्ट बची हो इस एक फंदे को हम सीधे ही बुन लेंगे और row 11 बुन करके complete हो चुका है और row 12 बुन लेने के बाद हम right side row 13 में आ चुके हैं row 13 में same हम row 9 को repeat करेंगे और next right side row 15 में हम same row 11 को repeat करेंगे और इसी तरह से हम row 13 और 15 को बुन करके complete कर लेंगे और उल्टे side में जो फंदे जैसे दिखाए दे वैसे बनाते हुए हम row 16 तक बुन करके complete कर लेंगे और row 16 तक बुन लेने के बाद यह design complete हो चुका है और इससे continue बनाने के लिए हमें फिर से row 1 तो 16 को repeat करना होगा और यह design इसी तरह से आगे बनते जाएगा